गिरते हैं शाही सवार ही जंगे मैदान में, वो तिफ्ल क्या खाक गिरे जो घुटनों के बल चला करते हैं। नमस्कार, Hindi sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जी हाँ दोस्तों, एग्ज़ाम में वही बच्चा फेल भी होगा जिसने तैयारियां की हों और जो उस परीक्षा भवन में बैठा हो। और इस फीलिंग को उससे बेहतर कोई नहीं समझ सकता कि जब हम किसी परीक्षा को देते हैं उसके बाद अगर हमें उस अपनी आशा के अनुरूप रिज़ल्ट न मिले तो बहुत दुख होता है। और मेरी भावनाएं उन सभी स्टूडेंट्स के साथ हैं जिन्होंने हिमाचल प्रदेश पीजीटी हिंदी का ये एग्ज़ाम दिया था और वे इस एग्ज़ाम को उत्तीर्ण नहीं कर पाए हैं। तो ये आज का वीडियो हमारा बिल्कुल उन्हीं लोगों के लिए है जिन्होंने ये एग्ज़ाम दिया था और वे किसी कारणवश इसमें पास नहीं हो पाए हैं। और इससे भी पहले मैं उन सब लोगों को शुभकामनाएं देता हूं, उन सब लोगों को कॉन्ग्रेचुलेट करता हूं जिन्होंने इस एग्ज़ाम में सफलता हासिल की है और वो जो हमारी इसमें एक शॉर्ट लिस्ट आई है उसके लिए जितने भी कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है उन सब लोगों को बहुत बहुत बधाइयाँ और बहुत बहुत शुभकामनाएं कि वे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद अपना जो रिज़ल्ट है वो अच्छा उनके आशा के अनुरूप रहेगा और आप अपनी मंजिल को ज़रूर हासिल करेंगे। और अब मैं बात करूंगा उन लोगों के लिए जिन्होंने ये एग्ज़ाम तो दिया था और वे इस एग्ज़ाम में पास नहीं हो पाए हैं। तो ऐसी सिचुएशन में अब आपने क्या करना है। देखिए, आपने जहाँ तक पढ़ा है, अब ऐसा तो है नहीं कि जहाँ तक आप चल चुके हैं उसके बाद आप चलना बंद कर दें। तो आपने रुकने के लिए ये सफ़र शुरू नहीं किया था। अगर आप रुक जाएंगे तो दोबारा आपको शुरुआत से ये चीज़ें करनी पड़ेंगी। आपके पास ऑप्शंस हैं lt commission का, आपके पास ऑप्शंस हैं यूजीसी नेट के, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन आप टीचिंग की तरफ जाना चाहते हैं तो ये बेस्ट ऑप्शंस आपके लिए हैं। अब देखिए, यहाँ पर गलती आपको क्या कर, नहीं करनी है। जो आपने पहले किया वो इस बार lt commission में ना हो, ये मैं आप सब के साथ बात बताना चाहता था कि आज उसके बाद मुझे भी बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस आए कि सर lt commission कब तक आएगा, कब तक आएगा। और इन प्रश्नों का उत्तर देना मेरे लिए जो है वो मुश्किल हो गया था व्हाट्सएप में कि बहुत सारे लोग यही मैसेज कर रहे हैं कि lt commission आएगा या नहीं आएगा। देखिए, ये आपके हाथ में बिल्कुल भी नहीं है। हमारे हाथ में जो है वो है सिर्फ और सिर्फ अपनी तैयारियां करना और अपनी जो चीज़ें हैं उनको बेहतर करना। जहाँ पर हमसे इस बार कमी गलती रही है वो गलती हम भविष्य में ना दोहराएं, इस चीज़ पर ज़्यादा फोकस कीजिए वनस्पति के कि एलटी कि lt commission आएगा या नहीं आएगा। देखिए, आना ना आना वो एक अलग इशू है, लेकिन इतना तो तय है कि lt commission निकलेगा ज़रूर। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि टीजीटी की है, एलटी की नहीं है, तो हमें ये भी नहीं भूलना है कि जो पदनाम है वो एलटी वालों को टीजीटी का ही मिला है, तो इसलिए lt commission भी भविष्य में जो है वो ज़रूर होगा, भले ही उसको पीजीटी हिंदी कमीशन के नाम से जाना जाए।
तो ये चीज़ तो आपको तय है कि एग्ज़ाम तो आएगा ही। अब यही बात आप अगर अतीत में जाएं देखेंगे कि एलटी से पहले पीजीटी के साथ भी ऐसा ही था। आप लोगों ने बहुत लंबा इंतज़ार किया पीजीटी हिंदी कमीशन का, बहुत तैयारियां की, लेकिन बाद में क्या हुआ कि कमीशन ने क्या किया कि पहले आपके सामने एक सिलेबस रख दिया और उस सिलेबस के अनुरूप जो है आपको एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ गया। और यहाँ पर हुआ क्या कि बहुत सारा ज़्यादा, मुझे इस बात को कहने में कोई गुरेज भी नहीं है कि हिंदी के विद्यार्थियों ने ही सबसे ज़्यादा जो है वो शोर धमाल मचाया था कि एग्ज़ाम होना चाहिए, जल्दी होना चाहिए। और जब हो गया उसके बाद हिंदी वाले ही बौखला गए कि एग्ज़ाम सबसे पहले उनका ही आया और बहुत सारे लोगों की तैयारियां जो है उसके आधार पर नहीं हो पाई जैसा उन्होंने सोचा था। और इस बार एक बहुत बड़ा बदलाव जो है एग्ज़ाम में भी आपको देखने को मिला। तो यही चीज़ मैं चाह रहा हूँ कि lt commission में अगर ऐसा ही हो गया तो फिर उस वक्त हम क्या करेंगे। तो इसलिए मेरा मानना ये है कि lt commission आएगा या नहीं आएगा, आएगा तो ज़रूर, लेकिन जल्दी आए बाद में आए वो बाद की बात है। आप अपनी ओर से उसके लिए कितने प्रिपेयर हैं। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं दो पेपर होना लगभग लगभग तय ही है अब कि उसमें भी आप जितने भी एग्ज़ाम रहेंगे उसमें ये श्योर है कि उसमें दो पेपर आपको दिखेंगे। तो एक चीज़ आपको अभी से कर, करते रहना है, एचपीजी के और साथ ही साथ करंट अफेयर्स, इन चीज़ों को तो पढ़ते रहना ही पड़ेगा आपको। अब बाद में जो दूसरा आपका सिलेबस और रहेगा वो भी आपको पढ़ना ही पड़ेगा। आप lt commission दे रहे हैं तो आप सब लोग जानते हैं भाषा अध्यापक आप बन रहे हैं, तो हिंदी व्याकरण और हिंदी लिटरेचर और भारतीय काव्यशास्त्र और जो कार्यालयी हिंदी है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए उसमें। तो इन सब बातों को आपको अभी से ध्यान में रखना है। तो ऑब्वियस सी बात है, भाषा का पेपर है तो आपको भाषा यानी कि लिटरेचर की जानकारी और भाषा विज्ञान की जानकारी और कार्यालयों में जो हिंदी रहती है, यही सिलेबस आपका पहले था, इसी के अनुरूप आगे भी सिलेबस बनता है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सिलेबस चेंज होगा। देखिए पीजीटी में भी तो यही था, आपका जो हिंदी साहित्य वाला पोर्शन है वो आप तब तक कंप्लीट कीजिए, भाषा वाला पोर्शन है वो आप कंप्लीट कीजिए, कार्यालय हिंदी वाला पोर्शन है वो कंप्लीट कीजिए, भारतीय काव्यशास्त्र पाश्चात्य काव्यशास्त्र वो आप कंप्लीट कीजिए। उसके बाद एडिशनली जो दूसरी चीज़ें जो आपको लगेंगी, जो टेक्स्ट वाला सेक्शन है जो पीजीटी हिंदी में भी था, अगर ऐसा lt commission में भी होता है तो आप उसके लिए आपके पास एक बहुत ज़्यादा समय बच जाएगा। अगर आप ये सोचेंगे कि एक महीने पहले दो महीने पहले नोटिफिकेशन निकलेगी तब हम प्रिपेयर प्रिपरेशन करेंगे, तो ये कभी भी आप लोगों के लिए जो है एक सही दिशा नहीं हो सकती एग्ज़ाम एग्ज़ाम की तैयारियों के लिए। तो जो लोग ये कह रहे हैं कि कब आएगा, आएगा ही नहीं आएगा, तो उनके लिए तो ये वीडियो बिल्कुल भी नहीं है। जिन लोगों ने अच्छे से प्रिपरेशन करनी है तो वो बात बिल्कुल जायज़ है कि आप शुरुआत से कीजिए, ज़ीरो से कीजिए और हर एक चीज़ को बारीकी के साथ पढ़िए, क्योंकि आप सब लोग जानते हैं कि एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो डे बाय डे जो है अब थोड़ा सा मुश्किल होता जा रहा है। ठीक है, तो आपको हर एक चीज़ को जो है बिल्कुल बारीकी से पढ़ने की ज़रूरत है। अब आपने पीजीटी कमीशन में देखा होगा और यही चीज़ LT Commission में भी आप देख सकते हैं भविष्य में। और LT Commission थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल भी हो जाता है कभी, क्योंकि इसमें आपको चार पाँच पाँच नंबर के जो है जीके आता है, ये सॉरी जो आपका साइंस है, आपके पास हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, हिंदी है, इंग्लिश है, हर एक चीज़ आपको वहाँ पर पढ़नी पड़ेगी थोड़ी थोड़ी, और टीचिंग साइकोलॉजी है। तो ये पहले का सिलेबस था जो पुराना था, उसके अकॉर्डिंग मैं कह रहा हूँ देखना। तो ये जो सारी चीज़ें हैं इनको अभी फोकस कीजिए आप। और अगर आप चाहते हैं कि आपने अपनी तैयारियां Hindi Sahitya Warta हमारे चैनल के साथ करनी है, हमारी ऑनलाइन क्लासेस जो है वो टीचमिंट ट्यूशन एप्लीकेशन पर होती हैं, तो आप स्क्रीन पर दिए गए जो हमारा व्हाट्सअप नंबर है उससे हम तक जुड़ सकते हैं और अपनी तैयारियों को बेहतर कर सकते हैं। हमारा नया बैच जो है एक जुलाई से शुरू होने जा रहा है, तो आप उसमें एनरोल खुद को कर लीजिए। और जो भी हमारा LT Commission का सिलेबस पहले का था उसके अनुरूप अभी हम अपनी तैयारियां करते रहेंगे। और जो भी पोर्शन साहित्य, भाषा विज्ञान, कार्यालय, हिंदी वगैरह वगैरह, हिंदी व्याकरण वाला है, वो सारा हम उसमें कंप्लीट कर लेंगे। और जैसे ही नई कोई नोटिफिकेशन आ जाती है कि हमारा LT Commission का नया सिलेबस आया है, तो फिर हम उसके अकॉर्डिंग वही चीज़ें पढ़ेंगे जो एडिशनली और जुड़ी होंगी उस सिलेबस में। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि LT Commission अगर आएगा भविष्य में तो उसके लिए आपको कैसे तैयारियां करनी है, और पीजीटी हिंदी नहीं हुआ तो LT Commission आपके लिए आने वाला है। Thank you.